नेचर लवर्स, आज हम एक ऐसे पौधे के बारे में आपको बता रहे हैं जिस पर बहुत ही सुंदर फ्लावर आते हैं। ये देखिए, ये फूल इस पर आए हुए हैं, बहुत सुंदर फूल आए हुए हैं और ये लगभग जो है एक मीटर लंबा हो जाता है। कभी-कभी फूलों का वजन इतना हो जाता है कि इसे संभालने के लिए रस्सी भी बांधनी पड़ती है, क्योंकि डबल फ्लावर देता है तो बहुत सुंदर होता है। इसके common name Clarkia, elegant clarkia, elegant fairyfan, mountain garland, इन नामों से इसे जाना जाता है। अगर आपको कहीं से सीड्स प्राप्त करने हैं, बीज लेने हैं, तो इसी नाम से आप अगर वहाँ दुकान पर बताएंगे तो आपको बीज मिल जाएंगे। Botanical name of this plant is Clarkia elegans, syn Clarkia unguiculata that belong to Onagraceae family. The plant is endemic to California where it is found in many woodlands habitats. Petals are in shades of white to pink, purple and salmon in color, जो बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। ये पर्पल कलर में भी हो सकते हैं, वाइट में भी हो सकते हैं, सालमन कलर में भी हो सकते हैं। तो अगर आप जिस तरह के फ्लावर अपने प्लांट पर चाहते हैं तो उसी तरह के सीड्स आप ले आएँ और उन्हें बोलेंगे तो आपको अच्छे फ्लावर मिलेंगे। It gives the best results with minimum efforts and gave the beautiful look to the gardens. बहुत ही कम प्रयास से, बहुत ही कम मेहनत से आप इसमें फ्लावर ला सकते हैं। ये किसी भी तरह की सोइल में हो जाता है और कम पानी चाहता है, लेकिन फुल सन इसको चाहिए। Edible parts, seeds, raw और cooked. It can be ground into a powder and eaten dry. Green and gold dyes obtained from the flowers. इसके जो फ्लावर हैं उनसे ग्रीन और गोल्डन डाई भी प्राप्त की जाती है। ये आप देख रहे हैं, ये डबल फ्लावर वाले हैं। जितने भी प्लांट ये आप देख रहे हैं ये सब डबल फ्लावर वाले हैं, बड़े फूल देते हैं। तो आप इन्हें लगाएंगे तो बहुत ही सुंदर फूल देंगे। Propagation by seed sowing September to January. Seedlings transplant और direct germination 5 to 10 days. Blooming summer and fall. इसके जो बीज हैं वो 5 से 10 दिन के अंदर जर्मिनेट हो जाते हैं। Thanks a lot for watching complete video, and if you like this video please like, share, comment and subscribe my channel for more such videos.